अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम cell membrane को बहुत डिटेल से स्टडी करेंगे और इस लेक्चर को कवर करने के बाद आपको cell membrane का each and every concept crystal clear हो जाएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं cell membrane. Cell membrane को plasma membrane या cell surface membrane भी कहा जाता है, जो भी नाम दिया जाए बात एक ही है। इसकी जो नेचर होती है ये सेमी परमिएबल होती है, यानी ये cell membrane क्या है, सिलेक्टिव है कि कौन से मालिक्यूल को सेल के अंदर और बाहर एंट्री देनी है, इस वजह से इसे सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन कहा जाता है। और ये प्रेजेंट होती है around every living cell of life, यानी जितने भी लिविंग सेल्स हैं उनके इर्द गिर्द आपको cell membrane मिलेगी। उसकी वजह यह है कि cell membrane बहुत ज़रूरी है सेल की अंदर की इन्वायरमेंट और बाहर की इन्वायरमेंट को मेंटेन रखने के लिए। अगर cell membrane नहीं होगी तो सेल सर्वाइव नहीं कर पाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। बट हमने प्रीवियस लेक्चर में स्टडी किया था कि एनिमल जो सेल्स हैं उनकी सेल वॉल नहीं होती। सो एनिमल सेल की जो सबसे बाहर वाली बाउंड्री है वो यही cell membrane होती है, जबकि प्लांट सेल, एल्जी, बैक्टीरिया और फंजाई के अंदर सेल वाल मौजूद होती है। सो सेल वाल के अंदर ये cell membrane भी मौजूद होती है। सो आपने कॉन्सेप्ट बनाए रखना है कि cell membrane क्या है, बाउंड्री है जो कि सेल को सराउंड कर रही होती है, हर लिविंग सेल को सराउंड करती है, बट एनिमल सेल की ये आउटर मोस्ट बाउंड्री है। क्लियर हो गया। अब थोड़े बहुत फंक्शंस, इंपॉर्टेंट फंक्शन यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं ताकि हमें एक आसानी रहे आगे के कॉन्सेप्ट समझने में। cell membrane का मेन फंक्शन क्या है कि ये cell membrane सेल को शेप प्रोवाइड करती है। कैसे प्रोवाइड करती है कि ये cytoskeleton बनाने में भी हेल्प करती है। सो शेप प्रोवाइड करती है और सपोर्ट भी दे रही होती है, यानी कि इसके अंदर मैकेनिकल कुछ वेट बेयर करने की मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करती है, वेट भी बेयर कर सकती है थोड़ा बहुत। और ये सिलेक्टिव होती है कि कौन से मालिक्यूल को एंट्री सेल के अंदर और बाहर देनी है। सो ये नेचर इसकी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सेल के अंदर की जो एनवायरनमेंट है, साइटोसोल फ्लूइड की जो नेचर है वो डिफरेंट होती है। सेल की बाहर की एनवायरनमेंट जिसे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड या इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कहा जाता है, उस वो डिफरेंट होती है, उसमें आयंस ज़्यादा होते हैं। सो इस नेचर को मेंटेन रखने के लिए cell membrane एक ऐसा बैरियर है कि उसे पता है कि कौन से मालिक्यूल को सेल के अंदर भेजना है, कौन से मालिक्यूल को सेल से बाहर भेजना है। सिंपली आपको समझ आ गई। ओके, अब हम चलते हैं स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन की तरफ, यानी कि इसकी स्ट्रक्चर कैसी है और ये किस किस चीज़ से मिलकर बनी हुई है, उसे कंपोजिशन कहा जाता है। स्ट्रक्चर का जो मॉडल है 1972 में सिंगर और निकोलसन ने प्रेजेंट किया कि cell membrane की स्ट्रक्चर इस तरीके की है और उस मॉडल को फ्लूइड मोज़ेक मॉडल कहा जाता है। सो cell membrane के फ्लूइड मोज़ेक मॉडल का मतलब क्या है कि cell membrane की जो नेचर है वो फ्लूइड टाइप है। अब फ्लूइड की नेचर क्या होती है? फ्लूइड की नेचर ये होती है कि फ्लूइड के मालिक्यूल्स कंटिन्यूसली मूव कर रहे होते हैं अराउंड। सो इसी तरीके जो से जो cell membrane के इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं जिन्हें फास्फोलिपिड्स कहा जाता है, वो भी cell membrane के अंदर एक जगह से दूसरी जगह आसानी से मूव करते रहते हैं। और मोज़ेक इसे क्यों कहा जाता है कि इसमें कुछ प्रोटीन्स होती हैं जो इरेगुलरली अरेंज हुई होती हैं, सो मोज़ेक पैटर्न भी बना रही होती हैं। सो इस वजह से इसे फ्लूइड मोज़ेक मॉडल कहा जाता है। डायग्रामेटिकली समझते हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये जो लेयर आपको ब्लैक कलर की लेयर नज़र आ रही है, इसे फास्फोलिपिड लेयर कहते हैं। सो ये फास्फोलिपिड की एक लेयर आ गई, ये फास्फोलिपिड की दो लेयर आ गई। सो दो लेयर का मतलब क्या है कि बाई लेयर है। ये cell membrane क्या है, बाई लेयर ऑफ फास्फोलिपिड इसमें मौजूद हैं, यानी सैंडविच की तरह फास्फोलिपिड हैं, ऊपर भी ब्रेड है नीचे भी ब्रेड है, ठीक है। सो फास्फोलिपिड ऊपर वाला एरिया भी बना रहे हैं, नीचे वाला एरिया भी बना रहे हैं। अब फास्फोलिपिड की ज़रा स्ट्रक्चर देख लेते हैं, हमें और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। फास्फोलिपिड के दो रीजन हैं, एक हेड रीजन है, एक टेल रीजन है। जो हेड रीजन है उसे फास्फेट हेड भी कहा जाता है बिकॉज उसके अंदर फास्फेट ग्रुप मौजूद होता है। और जो टेल रीजन है उसे फैटी एसिड टेल भी कहा जाता है बिकॉज उसके अंदर फैटी एसिड्स मौजूद होते हैं, ठीक है। So head and tail region. अच्छा, अब ये फास्फेट हेड या फास्फेट ग्रुप की वजह से ये जो हेड रीजन होता है ये पोलर होता है, इस पर चार्ज होता है, और इस चार्ज की वजह से यह हाइड्रोफिलिक होता है, वाटर लविंग होता है, बिकॉज वाटर के ऊपर भी स्लाइट चार्ज बनता है। सो लाइक डिजॉल्व लाइक वाला कंसेप्ट यहाँ पर आपने लेना है कि जो पोलर हेड है वो हाइड्रोफिलिक है, वाटर लविंग है, और जो फैटी एसिड है वो नॉन पोलर है। सो नॉन पोलर होने की वजह से ये हाइड्रोफोबिक है, वाटर से दूर भागता है। जैसे ऑयल वाटर के अंदर आप डालते हैं तो वो डिजॉल्व नहीं होता, दूर भाग रहा होता है। सो, इसी तरीके से ये कॉन्सेप्ट आपने लेना है कि जो फैटी एसिड टेल है वो हाइड्रोफोबिक है, नॉन पोलर है, और फास्फेट जो हेड है फास्फोलिपिड का वो पोलर है और हाइड्रोफिलिक है। और इसमें फास्फेट और फैटी एसिड क्योंकि लिपिड है, ये दो मॉलिक्यूल्स मौजूद होते हैं, इसलिए इसे फास्फोलिपिड कहा जाता है। अच्छा, ये जो फैटी एसिड टेल है ये फिर फर्दर दो टाइप की हो सकती है, या तो सैचुरेटेड होगी, सैचुरेटेड फैटी एसिड की टेल होगी, या अनसैचुरेटेड फैटी एसिड इसमें मौजूद होगा। सो अगर सैचुरेटेड फैटी एसिड होगा तो वो टेल बिल्कुल सीधी होगी, अगर अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होगा तो वो टेल थोड़ी बहुत इस तरीके से बेंड होगी, उसके अंदर किंक होगा because of presence of double और ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये अनसैचुरेटेड फैटी एसिड को रिप्रेजेंट कर रही है ये वाली टेल, ठीक है, थोड़ी सी बेंड है। ओके, अब इसका आपने यहाँ पर कॉन्सेप्ट लेना है कि अगर हम इस फास्फोलिपिड के मालिक्यूल को पानी के अंदर गिराते हैं तो ये फास्फोलिपिड के का मालिक्यूल कैसे एक्ट करेगा कि इसका हेड पानी के साथ अटैच हो जाएगा, बॉन्ड बना लेगा, और इसकी टेल पानी से दूर भागेगी। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? ये यहाँ पर हेड पानी के साथ बॉन्ड बना लिया और टेल इसने दूर कर ली, टेल पानी से दूर जा रही है, ठीक है, इस तरीके से क्लियर हो गया। अब आप समझ चुके होंगे कि सेल के अंदर की जो एनवायरनमेंट है, जिसे इंट्रासेलुलर एनवायरनमेंट हम कह सकते हैं, उसमें फ्लूइड मौजूद होता है, यानी cytoplasm के अंदर फ्लूइड होता है, वाटर होता है, ठीक है। सो वाटर लविंग ये फास्फोलिपिड इस तरीके से उसने स्ट्रक्चर बना ली, ठीक है, यानी वाटर वाली जगह पर इसने अपना पोलर हेड घुसा लिया, ठीक है। और सेल के बाहर क्या है, वहाँ पर भी फ्लूइड है, वहाँ पर भी वाटर है, तो वहाँ वाले जो फास्फोलिपिड के मालिक्यूल हैं उनका हेड जो है वो उस साइड बाहर अटैच हो गया। सो ये बहुत ब्यूटीफुल कंसेप्ट है कि जो पोलर हेड है वो क्या कर रहा होता है, फेस कर रहा होता है towards the liquid portion of cell, चाहे वो सेल का अंदर पोर्शन हो या सेल का बाहर वाला पोर्शन हो, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का पोर्शन हो। और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर यहाँ पर टेल होती तो वाटर वाले मालिक्यूल्स यहाँ पर करीब भी ना आ पाते, तो यहाँ पर अगर cell membrane के पास कोई एंजाइमेटिक एक्टिविटी होनी होती तो वो ना हो पाती। क्लियर हो गया। ओके, सो फास्फोलिपिड्स को तो हमने स्टडी कर लिया कि फास्फोलिपिड की दो लेयर्स मौजूद होती हैं, बाई लेयर ऑफ फास्फोलिपिड मौजूद होती हैं, जिनका हेड जो है पोलर हेड वो बाहर को फेस कर रहा होता है towards the liquid area of body, चाहे वो सेल का बाहर का एरिया हो या सेल का अंदर का एरिया हो। क्लियर हो गया। अच्छा, इसके अलावा मैंने आपको बताया मोज़ेक पैटर्न में प्रोटीन्स भी मौजूद होती हैं। सो ये रेड कलर की जो स्ट्रक्चर्स हैं ये प्रोटीन्स को रिप्रेजेंट कर रही हैं, और ये प्रोटीन आप देख पा रहे हैं ये cell membrane के बीचों बीच मौजूद है, आर पार हो रही है, और कुछ प्रोटीन्स cell membrane के फास्फोलिपिड वाले एरिया में, हेड वाले एरिया में अटैच है। सो ये डिफरेंट टाइप की प्रोटीन्स हो सकती हैं, ठीक है। ये इसकी स्ट्रक्चर आ गई। और इसके अलावा कुछ और मालिक्यूल्स भी होते हैं, ग्लाइकोलिपिड्स, ग्लाइकोप्रोटीन, कार्ब, ये कोलेस्ट्रॉल, इन मालिक्यूल्स को बारी बारी देखते हैं। सो आपने एक स्ट्रक्चर समझ ली कि Structure of cell membrane कैसी होती है। उसमें फास्फोलिपिड की दो लेयर्स इस तरीके से अटैच होती हैं कि उनकी हाइड्रोफोबिक टेल आपस में मर्ज हुई होती है, ताकि यहाँ से कोई भी पोलर मालिक्यूल एंट्री ना कर पाए, पोलर मालिक्यूल एंट्री ना कर पाए, क्योंकि ये हाइड्रो फोबिक है और ये ना वाटर को एंट्री दे रही है ना पोलर मालिक्यूल को एंट्री देती है ये टेल। ओके, अब हम चलते हैं कंपोजिशन की तरफ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि cell membrane membrane लिपिड से मिलकर बनी होती है, इसमें मेम्ब्रेन प्रोटीन्स भी आपको नज़र आएंगी और इसमें ग्लाइकोलिपिड्स और ग्लाइकोप्रोटीन्स के मालिक्यूल्स भी आपको नज़र आएंगे। सो ये मालिक्यूल्स कौन कौन से होते हैं? मेम्ब्रेन लिपिड्स में दो टाइप के मालिक्यूल्स होते हैं, फास्फोलिपिड्स जो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, और कोलेस्ट्रॉल जो यहाँ पर मौजूद है, ये कोलेस्ट्रॉल का मालिक्यूल है, ठीक है, इसे भी अभी हम देखेंगे। फिर मेम्ब्रेन प्रोटीन्स या कि मेम्ब्रेन प्रोटीन्स ये दो टाइप की होती हैं, integral proteins and peripheral protein. Integral जो cell membrane के अंदर बीचों बीच मौजूद हैं, जैसे ये ये इंटेग्रल प्रोटीन है, ये भी इंटेग्रल प्रोटीन है, इसे इंट्रिंसिक प्रोटीन भी कहा जाता है, transport protein, trans membrane protein, different नाम दिए जाते हैं। और ये पेरिफेरल प्रोटीन है, इसे एक्सट्रिंसिक प्रोटीन भी कहा जाता है, ये भी पेरिफेरल प्रोटीन है, ये भी पेरिफेरल प्रोटीन है, ठीक है, प्रोटीन्स भी मौजूद होती हैं। और इसके अलावा ग्लाइकोलिपिड्स एंड ग्लाइकोप्रोटीन्स भी मौजूद होती हैं। ग्लाइकोप्रोटीन्स क्या है कि अगर कार्बोहाइड्रेट का मालिक्यूल जो कि ग्लाइको को रिप्रेजेंट कर रहा है वो प्रोटीन के साथ अटैच होगा तो उसे उस मालिक्यूल को ग्लाइकोप्रोटीन कहा जाएगा। सो, अगर कार्बोहाइड्रेट का मालिक्यूल लिपिड्स के साथ अटैच होगा तो उसे ग्लाइकोलिपिड्स कहा जाएगा। सो, ये मालिक्यूल्स भी मौजूद होते हैं। बस इसके अलावा और कुछ भी आपको cell membrane के अंदर नहीं मिलेगा। अब इस ईच एंड एवरी मालिक्यूल को समझते हैं और इनके फंक्शंस क्या होते हैं इसे डिटेल से देखते हैं। ओके, मेम्ब्रेन लिपिड्स की तरफ आते हैं। फास्फोलिपिड्स एंड कोलेस्ट्रॉल। फास्फोलिपिड्स की स्ट्रक्चर मैंने आपको बता दी और कोलेस्ट्रॉल की स्ट्रक्चर क्या होती है। कोलेस्ट्रॉल का भी एक हेड रीजन होता है जो पोलर होता है, ठीक है, और एक टेल रीजन होता है जो कि नॉन पोलर होता है, यानी फास्फोलिपिड की तरह ही कोलेस्ट्रॉल भी मौजूद होता है। सो उसका जो पोलर हेड है वो फास्फोलिपिड के हेड के साथ अटैच होगा क्योंकि पोलर और पोलर का बॉन्ड बनेगा। सो इस तरीके से कोलेस्ट्रॉल का मालिक्यूल एम्बेड हुआ होता है, उसकी जो टेल है वो हाइड्रोफोबिक रीजन के साथ अंदर घुसी होती है, ठीक है। ओके, ये जो मेम्ब्रेन लिपिड्स हैं, फास्फोलिपिड्स और और कोलेस्ट्रॉल, इनका फंक्शन क्या होता है? इनका फंक्शन होता है cell membrane की फ्लूइडिटी को मेंटेन रखना। फ्लूइडिटी को मेंटेन रखने का मतलब क्या है कि हम ये जानते हैं कि cell membrane फ्लूइड नेचर की होती है। फ्लूइड नेचर की क्यों होती है? Because of the presence of phospholipids and cholesterol. Okay, so ये जो फ्लूइडिटी है इस पर कुछ फैक्टर्स असरअंदाज होते हैं, temperature, fatty acid and cholesterol, ठीक है। सो, अगर टेम्परेचर हाई होगा तो fluidity of cell membrane increase होगी, डिक्रीज होगी, ये अभी हम स्टडी करते हैं। अगर फैटी एसिड जो कि अनसेचुरेटेड और फैट सेचुरेटेड दो टाइप्स के हैं, उनका क्या असर होगा फ्लूइडिटी पर और कोलेस्ट्रॉल का क्या असर होगा फ्लूइडिटी पर, ये हम स्टडी करते हैं। सो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो फ्लूइडिटी को असरअंदाज होते हैं। पहला फैक्टर आ गया टेम्परेचर का। अगर टेम्परेचर हाई होगा तो फास्फोलिपिड के मालिक्यूल्स क्या करेंगे, एक दूसरे से दूर जाएंगे। ये कंसेप्ट आप ऐसे ले सकते हैं कि जब बहुत गर्मी होती है तो आप दूसरे बंदे से दूर भागते हैं, कि दूर होकर बैठने की कोशिश करते हैं, क्योंकि रेडिएशन के ज़रिए जो हीट आ रही होती है आपको गर्मियों में तंग करती है। सो सेम कंसेप्ट आपने यहाँ पर लेना है कि फास्फोलिपिड के मालिक्यूल जब गर्मी या टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो cell membrane में फास्फोलिपिड्स के मालिक्यूल एक दूसरे से दूर जाएंगे। सो मालिक्यूल जब दूर जाएंगे तो फ्लूइडिटी इंक्रीज़ होगी cell membrane की। सो अगर टेम्परेचर कम होगा, लो टेम्परेचर में क्या होगा, फास्फोलिपिड्स के मालिक्यूल एक दूसरे के करीब आएंगे। आप सर्दियों में क्या करते हैं, जोड़ जोड़ के बैठते हैं ताकि हीट ट्रांसफर हो एक दूसरे के दरमियान। सो सेम कॉन्सेप्ट आपने यहाँ पर लेना है कि फास्फोलिपिड्स के मालिक्यूल्स मेम्ब्रेन ठंडी होने की वजह से, टेम्परेचर ठंडे होने की वजह से एक दूसरे के करीब आते हैं। सो करीब आते हैं तो फ्लूइडिटी कम होगी, यानी आपस में जुड़ जाएंगे तो फ्लूइडिटी ऑफ cell membrane कम हो जाएगी। दूसरा फैक्टर स्टडी करते हैं फैटी एसिड का।
फैटी एसिड दो टाइप के हैं, अनसैचुरेटेड एंड सैचुरेटेड। सो अगर अनसैचुरेटेड फैटी एसिड ज़्यादा होंगे cell membrane के अंदर तो fluidity of cell membrane increase हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। वजह क्या है कि ये जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, मैंने आपको बताया उसमें एक किंक होता है, बैंड सा होता है। सो फॉर एग्जांपल आप टांग टेढ़ी करके ऐसे खड़े हों तो दूसरा बंदा आपके बिल्कुल करीब आके नहीं खड़ा हो सकता क्योंकि आपकी टांग उसमें बीच में हायल हो रही है। सो सेम कॉन्सेप्ट आपने लेना है कि फैटी एसिड का बैंड जो है वो क्या करता है, दूसरे फैटी एसिड को ज़्यादा करीब नहीं आने देता। सो ज़्यादा करीब नहीं आएगा तो ज़्यादा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होने की वजह से जो मेम्ब्रेन है वो फ्लूइड होगी, ज़्यादा फ्लूइडिटी इंक्रीज़ होगी अनसैचुरेटेड फैटी एसिड की वजह से। सो, अगर सैचुरेटेड फैटी एसिड ज़्यादा होंगे तो वो फास्फोलिपिड का मालिक्यूल बिल्कुल सीधा होगा तो दूसरा मालिक्यूल उसके करीब आ सकेगा। सो वहाँ पर फ्लूइडिटी कम हो जाएगी। क्लियर हो गया। अब चलते हैं कोलेस्ट्रॉल की तरफ। कोलेस्ट्रॉल याद रखिए एक ऐसा मालिक्यूल है, इसका अगर आप उससे कोई सवाल करें कि कोलेस्ट्रॉल का रोल क्या है cell membrane के अंदर, तो आपने जवाब देना है कि ये एक ऐसा मालिक्यूल है जो कि होम्योस्टेसिस रखता है फ्लूइडिटी ऑफ cell membrane की, यानी कि कोलेस्ट्रॉल का मालिक्यूल फ्लूइडिटी को मेंटेन रखता है। यानी अगर टेम्परेचर हाई होता है तो ये फ्लूइडिटी को ज़्यादा नहीं होने देता, अगर टेम्परेचर बहुत कम है तो ये फ्लूइडिटी को बहुत कम नहीं होने देता है, एक लेवल में मेंटेन रखता है कोलेस्ट्रॉल का मालिक्यूल। कैसे? फॉर एग्जांपल अगर टेम्परेचर हाई होता है तो होना क्या चाहिए था कि फास्फोलिपिड के मालिक्यूल एक दूसरे से दूर जाते, फ्लूइडिटी ऑफ cell membrane बहुत ज़्यादा हो जाती, जो कि cell membrane के लिए अच्छी नहीं है क्योंकि हर चीज़ एक बैलेंस में अच्छी लगती है। सो विदाउट कोलेस्ट्रॉल होना क्या है कि cell membrane में फास्फोलिपिड्स के मालिक्यूल एक दूसरे बहुत दूर जाते, फ्लूइडिटी बहुत इंक्रीज हो जाती है। बट जब कोलेस्ट्रॉल अगर मौजूद होता है तो कोलेस्ट्रॉल का मालिक्यूल जिस फास्फोलिपिड्स के साथ अटैच होता है उस फास्फोलिपिड को इधर उधर मूव नहीं होने देता, ये इसकी खूबी है। सो वो फास्फोलिपिड इधर उधर मूव नहीं होगा तो फ्लूइडिटी कम हो जाएगी। बहुत सिंपली आपको मैंने बता दिया। अच्छा, अब ये तो हाई टेम्परेचर का केस आ गया। अगर टेम्परेचर बहुत लो होता है तो फास्फोलिपिड के मालिक्यूल को क्या होता है, वो आपस में बहुत करीब आ जाते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं, फ्लूइडिटी कम हो जाती है, राइट। सो विदाउट कोलेस्ट्रॉल वो मालिक्यूल बहुत एक दूसरे के करीब आ जाएंगे, फ्लूइडिटी बहुत कम हो जाएगी। लेकिन अगर कोलेस्ट्रॉल का मालिक्यूल मौजूद होगा तो वहाँ पर ये मालिक्यूल क्योंकि साइड पे हट के बैठा होता है तो दूसरे फास्फोलिपिड के मालिक्यूल को बहुत करीब नहीं आने देगा। सो वो एक गैप अगर बना रहेगा तो क्या होगा, फ्लूइडिटी मेंटेन रहेगी। सो फास्ट कोलेस्ट्रॉल का मालिक्यूल बहुत हाई टेम्परेचर और लो टेम्परेचर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है to maintain the fluidity of cell membrane. अच्छा, ये cell membrane की फ्लूइडिटी मेंटेन रखने में फ़ायदा क्या है? मेन चीज़ तो ये है ना कि फ़ायदा क्या है फ्लूइडिटी ताकि मेंटेन रहे, ताकि बहुत स्टिफ भी ना हो जाए cell membrane और बहुत ओपन भी ना हो जाए। अगर फ्लूइडिटी बहुत ओपन हो जाती है तो इसका मतलब है बाहर से कोई भी मालिक्यूल एंट्री कर पाएगा। अगर बहुत जुड़ जाएगी फ्लूइडिटी तो कोई मालिक्यूल एंट्री नहीं कर पाएगा। और फ्लूइडिटी मेंटेन रखने में यानी एक बैलेंस में रखने की, की ज़रूरत इस वजह से है कि बहुत सारे नॉन पोलर मालिक्यूल्स जैसे कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो बहुत स्मॉल मालिक्यूल हैं बट नॉन पोलर हैं, ये फास्फोलिपिड्स में से एंट्री कर जाते हैं। फास्फोलिपिड बाई लेयर से एंट्री कर सकते हैं सेल के अंदर और बाहर।
ठीक है, क्योंकि ये फास्फोलिपिड के मालिक्यूल मूव करते रहते हैं तो इनके अंदर थोड़ी बहुत स्पेसेस बनती हैं, तो ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के मालिक्यूल्स आसानी से अंदर और बाहर एंट्री करते रहते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सेल की, अ, सेल के फंक्शंस को मेंटेन रखने के लिए। सो यही वजह है कि cell membrane की फ्लूइडिटी को मेंटेन रखना है। अच्छा, क्लियर हो गया। Cell membrane में मेम्ब्रेन जो लिपिड्स हैं उनका रोल हमने स्टडी कर लिया और उसका फंक्शन भी हमने देख लिया। अब चलते हैं मेम्ब्रेन प्रोटीन्स की तरफ। मेम्ब्रेन प्रोटीन्स का फंक्शन क्या है और क्या कर रही हैं, कौन कौन सी टाइप्स की हैं, तो मैंने आपको बता दिया ये दो टाइप की होती हैं, इंटेग्रल एंड पेरिफेरल। इंटेग्रल जो बीचों बीच मौजूद होती हैं, यानी ट्रांस मेम्ब्रेन या ट्रांसपोर्ट या इंट्रिंसिक डिफरेंट नाम दिए जाते हैं, ये प्रोटीन्स होती हैं, ठीक है। और जो पेरिफेरल होती हैं उन्हें एक्सट्रिंसिक प्रोटीन्स भी कहा जाता है। सो ये दो टाइप की प्रोटीन्स होती हैं। अब फंक्शन क्या है इन प्रोटीन्स का? अब जैसे मैंने आपको बताया कि फास्फोलिपिड की जो बाई लेयर है वहाँ पर नॉन पोलर स्मॉलर मालिक्यूल्स तो एंट्री कर जाते हैं, लेकिन कुछ लार्ज मालिक्यूल्स होते हैं वो यहाँ से एंट्री नहीं कर पाते। कुछ वाटर सॉल्यूबल मालिक्यूल्स होते हैं उन्हें ये फास्फोलिपिड, अ, हाइड्रोफोबिक टेल की वजह से एंट्री नहीं देती, और कुछ पोलर मालिक्यूल्स वो भी यहाँ पर आयंस वगैरह जो हो गए वो भी एंट्री नहीं कर पाते because of non polar nature of fatty acid. तो इन मालिक्यूल्स को सेल के अंदर और बाहर मूव करने के लिए मेम्ब्रेन प्रोटीन्स हेल्प करती हैं। कैसे? जैसे कि ये एक मेम्ब्रेन प्रोटीन है, इसके अंदर एक टनल है, एक रीजन है, हालो रीजन है। तो ये membrane protein large molecule, for example glucose आ गया, ये ग्लूकोज यहाँ से एंट्री नहीं कर पाता, तो इसको ये मेम्ब्रेन प्रोटीन एंट्री करवाती है सेल के अंदर। तो इस तरीके से मेम्ब्रेन प्रोटीन का फंक्शन आ गया। इसी तरीके से वाटर सॉल्यूबल कंटेंट यहाँ से एंट्री कर पाता है। इसी तरीके से जो आयंस हैं जैसे कि सोडियम आयन आ गया, पोटेशियम आयन आ गया, उसके लिए प्रोटीन्स होती हैं। कुछ एटीपी प्रोटीन्स होती हैं, यानी एटीपी को यूटिलाइज करके ओपन होती हैं, बट इन आयंस को एंट्री दे देती हैं सेल के अंदर और बाहर, ठीक है। So polar molecules, water soluble molecules और लार्ज मालिक्यूल को एंट्री करवाती हैं into the cell and out of the cell. Clear हो गया। सेकंड फंक्शन ये होता है कि ये जो प्रोटीन्स होती हैं इनमें कुछ प्रोटीन्स एंजाइमेटिक फंक्शन भी परफॉर्म करती हैं, और एंजाइमेटिक फंक्शन का मतलब क्या है कि केमिकल रिएक्शन को कैटलाइज करना। फॉर एग्जांपल कोई रिएक्टेंट है और ए प्लस बी, ठीक है, और एंजाइम उसे क्या करेगा, केमिकल रिएक्शन को परफॉर्म करवाएगा और प्रोडक्ट बन-, बनने में हेल्प करेगा। सी प्लस डी कोई प्रोडक्ट बन गया। इसकी एग्जांपल हम स्टडी कर सकते हैं कि स्मॉल इंटेस्टाइन के जो लाइनिंग के सेल्स हैं उसकी मेम्ब्रेन के ऊपर कुछ ऐसे एंजाइम्स मौजूद होते हैं जिन्हें डाइजेस्टिव एंजाइम्स कहा जाता है, जो कि हाइड्रोलिसिस ऑफ डाइसैकेराइड कर रहे होते हैं, यानी डाइसैकेराइड के मालिक्यूल्स को तोड़ रहे होते हैं स्मॉलर मालिक्यूल्स के अंदर। सो ये इनके फंक्शंस आ जाते हैं कुछ प्रोटीन्स के। इसके अलावा जो प्रोटीन्स हैं इनका cytoskeleton का फंक्शन भी आ जाता है, यानी ये cytoskeleton बनाने में भी हेल्प करती हैं। सेल के अंदर कुछ माइक्रोट्यूब्यूल्स मौजूद होती हैं, जैसे आप जानते हैं ये माइक्रोट्यूब्यूल्स आ गई सारी, ठीक है। ये माइक्रोट्यूब्यूल्स ये जो पेरिफेरल प्रोटीन्स होती हैं इनके साथ जाकर अटैच होती हैं, सो एक जाल सा बन जाता है, एक स्केलेटन सा बन जाता है सेल के अंदर, जिसकी वजह से सेल की जो शेप है वो मेंटेन रहती है। अदरवाइज प्रेशर पड़ने से ये cell membrane अंदर को पिचक सकती थी, लेकिन ये माइक्रोट्यूब्यूल्स क्योंकि एक जाल सा बन जाता है, जैसे आप फ्लोर के नीचे पिलर्स वगैरह लगाते हैं, सो इसी तरीके से ये सेल के अंदर के पिलर्स होते हैं माइक्रोट्यूब्यूल जो इन प्रोटीन्स के साथ अटैच हुए होते हैं। सो इसका मतलब है cell membrane की जो प्रोटीन्स हैं वो cytoskeleton बनाने में भी हेल्प करती हैं। ओके, मेम्ब्रेन लिपिड्स को भी हमने स्टडी कर लिया, मेम्ब्रेन प्रोटीन्स को भी स्टडी कर लिया। अब रह गया ग्लाइकोलिपिड्स एंड ग्लाइकोप्रोटीन्स। ये क्या है और इनका फंक्शन क्या है। ग्लाइकोलिपिड्स मैंने आपको बता दिया, कार्बोहाइड्रेट प्लस लिपिड्स के मालिक्यूल को ग्लाइकोलिपिड्स कहा जाता है और कार्बोहाइड्रेट प्लस प्रोटीन के मालिक्यूल को ग्लाइकोप्रोटीन कहा जाता है। अब इनका फंक्शन क्या है, दो इंपॉर्टेंट फंक्शन यहाँ पर मैंने आ, आपको मेंशन करवाने हैं। पहला आ गया रिसेप्टर मालिक्यूल का, जिसे सेल सिग्नलिंग भी कहा जाता है, यानी ये ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन के मालिक्यूल रिसेप्शन का काम कर रहे होते हैं। रिसेप्शन का मतलब क्या है कि ये cell membrane के ऊपर अटैच होते हैं, सो स्पेसिफिक टाइप का मालिक्यूल आकर सेल के अंदर की एक्टिविटीज़ को एक्टिव करवा सकते हैं। फॉर एग्जांपल हार्मोन्स एंड न्यूरोट्रांसमीटर इसी तरीके से काम करते हैं। लेट्स से ये एक नर्व सेल है, सो ये साइनैप जंक्शन है, एक नर्व सेल से सिग्नल निकला, केमिकल सिग्नल, ये केमिकल सिग्नल ग्लाइकोलिपिड या ग्लाइकोप्रोटीन के पैटर्न के साथ अटैच हुआ तो दूसरा सेल एक्टिव हो जाता है, यानी उसे पता चल गया है कि एक सिग्नल आया और वो सेल एक्टिवेट होकर एंजाइमेटिक एक्टिविटीज़ यहाँ पर परफॉर्म होती हैं, सो आगे उस सिग्नल को ट्रांसफ़र करता है। सो इसे बोलते हैं सेल रिसेप्शन या cell signalling. Second important function होता है ग्लाइकोलिपिड एंड ग्लाइकोप्रोटीन का, वो होता है सेल टू सेल रिकग्निशन। यानी आपकी बॉडी के अंदर जितने भी सेल्स हैं उनके ऊपर ये जो ग्लाइकोलिपिड्स और ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं ये स्पेसिफिक टाइप के होते हैं, और आपके इम्यून सेल्स जो इधर उधर बॉडी के अंदर घूमते रहते हैं वो आपके सेल्स को इन्हीं ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन्स के पैटर्न्स की वजह से रिमेंबर या रिकग्नाइज कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि अगर कोई बंदा है, उसने पाकिस्तानी फ़ौजी की वर्दी पहनी हुई है, ठीक है, तो आप देख के पहचान पाएंगे कि ये पाकिस्तानी फ़ौजी है, और एक बंदे ने इंडियन फ़ौजी की वर्दी पहनी हुई है तो आप देख के पहचानेंगे कि ये इंडियन फ़ौजी है। क्यों? वर्दी के पैटर्न्स डिफरेंट हैं। सो इसी तरीके से आपकी बॉडी के अंदर जो सेल्स हैं उनके पैटर्न्स आपके इम्यून सेल्स को पता हैं, ठीक है। सो इसी तरीके से अगर बाहर का कोई सेल आएगा तो उस पर ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन का पैटर्न डिफरेंट होगा, तो आपकी इम्यून सिस्टम के सेल उसे किल कर देंगे। इसकी एग्जांपल हमारे पास आ जाती है B O blood group system. इसमें एंटीजन ए, एंटीजन बी, ये क्या हैं, ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन के स्पेसिफिक पैटर्न्स हैं। सो आप अगर किसी ऐसे बंदे से ब्लड ट्रांसफ्यूजन करवाते हैं जिसका ब्लड ग्रुप डिफरेंट है, तो आपके बॉडी के अंदर रिएक्शन शुरू हो जाता है। उसकी वजह क्या है कि आपके इम्यून सिस्टम के सेल रिकॉग्नाइज कर देते हैं कि ये इसके ऊपर ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन के पैटर्न डिफरेंट है, ये हमारी बॉडी का अपना सेल नहीं है। सो उसके अगेंस्ट रिएक्शन एक रिस्पांस शुरू हो जाता है। और इसके अलावा Other functions of cell membrane हमारे पास ये आ जाते हैं कि जो मेम्ब्रेन है, cell membrane है, सेम इसी टाइप की मेम्ब्रेन्स ऑर्गेनलीज के इर्द गिर्द भी मौजूद होती हैं, जैसे क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया। तो क्लोरोप्लास्ट की जो मेम्ब्रेन है उसमें कुछ पिगमेंट्स मालिक्यूल्स भी होते हैं जो फोटोसिंथेसिस में हेल्प कर रहे होते हैं। इसी तरीके से जो माइटोकॉन्ड्रिया की वाल है उसके अंदर रिस्पायरेशन परफॉर्म करवाने वाले कुछ मालिक्यूल्स मौजूद होते हैं। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट फंक्शन आ जाता है। और इसके अलावा exocytosis and exocytosis and endocytosis, ये जो दो कंसेप्ट हैं इस पर ऑलरेडी मैंने डिटेल वीडियो बना रखी है, आप वो देख सकते हैं सर्च करके। सो वो भी cell membrane के क्रॉस परफॉर्म हो रहे होते हैं, जिसमें मालिक पूरा वेसिकल जो है cell membrane से के साथ अटैच होकर केमिकल्स को सेल से बाहर भेज रहा होता है और बाहर से एंट्री करवा रहा होता है। सो वो मैंने ऑलरेडी कवर कर लिया है। ओके, क्विकली रिव्यू कर लेते हैं कि आज हमने क्या स्टडी किया और उसका फंक्शन क्या रहा। Cell membrane मैंने आपको बताया सेमी परमिएबल नेचर की एक मेम्ब्रेन होती है जो हर सेल के अराउंड मौजूद होती है, बट एनिमल सेल का ये आउटर मोस्ट, एनिमल सेल की आउटर मोस्ट बाउंड्री होती है। स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया इसकी फ्लूइड मोज़ेक मॉडल प्रेजेंट कर रही है इसकी स्ट्रक्चर को। और कंपोजिशन में हमने पढ़ा कि इसमें लिपिड्स होते हैं, प्रोटीन्स होती हैं, glycolipids and glycoproteins molecules cell membrane को बना रहे होते हैं। जो लिपिड्स हैं उनके क्या फंक्शन होते हैं, दो टाइप के होते हैं, फास्फोलिपिड एंड कोलेस्ट्रॉल। और ये लिपिड्स cell membrane की फ्लूइडिटी को मेंटेन रखते हैं और ये फ्लूइडिटी मेंटेन रखना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि नॉन पोलर स्मॉल मालिक्यूल्स की एंट्री आसानी से एंट्री और एग्जिट हो सके। और जो प्रोटीन्स के मालिक्यूल्स हैं उनके डिफरेंट फंक्शंस हैं, जैसे कि लार्ज वाटर सॉल्युबल और पोलर मालिक्यूल को ये प्रोटीन्स एंट्री देती हैं, एंजाइमेटिक फंक्शन परफॉर्म करती हैं और cytoskeleton बनाती हैं। और ग्लाइकोलिपिड्स और ग्लाइकोप्रोटीन्स के दो फंक्शन हमने स्टडी किए, रिसेप्शन का और सेल टू सेल रिकग्निशन का। सो होपफुली आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।